खबरें तो देश से बहुत आती हैं, लेकिन कुछ खबरें दिन भर की सुर्खियाँ बन जाती हैं। दिन की हर सुर्खी का निकलेगा निचोड़। हर खबर को पेश करेंगे बिना तोड़ मरोड़। NTV Time, जनता की बात, जनता के साथ।
सरगुजा कांग्रेस कमेटी के जिला अध्यक्ष राकेश गुप्ता सहित कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने कलेक्ट्रेट पहुंचकर विभिन्न मुद्दों को लेकर जिला कलेक्टर संजीव झा को ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में अंकित सभी समस्याओं को जल्द निराकरण करने की मांग की है। दरअसल सरगुजा जिले के लुंड्रा विकासखंड में कुछ दिनों पूर्व गाड़ी चलाने की ट्रेनिंग दी गई थी, जिस मामले में ट्रेनिंग देने वाले ने फर्जीवाड़ा भी किया था। इसके साथ ही वही मामले में सरगुजा कलेक्टर ने कहा कि मामले की निष्पक्षता से जाँच की जाएगी। जावेद अख्तर की रिपोर्ट।
मांग को लेकर सौंपा गया है।
जिला प्रशासन के साथ जिला पंचायत के सम्मानित सदस्य, अध्यक्ष और उपाध्यक्ष जनपद के हम लोग एक प्रतिनिधिमंडल के रूप में आए थे। जिले में चल रही कुछ कामों की शिकायतें, कुछ मांग और कुछ चीज़ें जो पेंडिंग है उन सब विषयों पर लेके आए थे। मूलतः बात यह था कि मूलतः बात यह था कि आ, कुछ योजनाएँ हैं जैसे पहाड़ी कोरवा चयनित करके उनको ट्रेनिंग की बात थी। वो ट्रेनिंग का लगभग एक साल पहले से हम लोग शिकायत कर रहे हैं। जिला पंचायत के अध्यक्ष जी के साथ और हमारे एक प्रतिनिधिमंडल पहले भी शिकायत की है कि या तो उनको ट्रेनिंग नहीं हुआ है और ट्रेनिंग हुआ है तो पात्र संस्था वो नहीं थी, और अगर वो पात्र संस्था है तो उसे सर्टिफिकेट जारी करने का अधिकार था या नहीं था, और उसका आउटपुट क्या मिला। और एक विषय और था कि कृषि विभाग के माध्यम से मिलेट रेगुलेशन करके एक स्कीम आई थी। उस स्कीम में कृषक चयन के लिए भी पैसे का खातों में बिलों में राशि दिख रहा है। कुछ ब्लॉकों में काम हुए हैं, कुछ ब्लॉकों में ऐसी शिकायतों वाले काम हैं। तो इन इन विषय थे। अभी जो डिगमा में एक कांड हुआ है जिसमें शिकायत आ रहा है कि भूमाफिया या जो ज़मीन मालिक था उस ऊपर जो मतलब षड्यंत्र पूर्वक उसकी हत्या हुई या घटना है, इसकी जांच की बात और <clears throat> एनएच के विषय को लेकर के चर्चा हम लोगों ने किया और सभी जिला पंचायत सदस्य अपने अपने क्षेत्र के बारे में कलेक्टर से चर्चा की और कलेक्टर साहब ने उसका सार्थक पहल करके हम लोगों को आश्वासन दिया।
सर लगातार एनजीओ का नाम सामने आ रहा है, क्या लगता है आपकी सरकार में कार्रवाई नहीं हो पा रही या मिली भगत सब कम चल रहा है?
और देखिए, <clears throat> कार्रवाई हो रही है, जांच हुई है, पर हम लोग चाहते हैं कि उस जांच का प्रतिवेदन सार्वजनिक हो। आप लोग तो साथ में ही थे, और अगर किसी ने गलती किया है तो जो भी व्यक्ति है, दोषी व्यक्ति पर नियमानुसार कार्रवाई हो।
कार्रवाई होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, लंबा समय वो गुजर गया है लेकिन अभी तक कार्रवाई नहीं हुई है।
मान के चलिए कि जिला पंचायत के जो सदस्य हैं, मतलब यहाँ के जो जनप्रतिनिधि हैं, हमारे कैबिनेट मंत्री टी एस सिंहदेव जी से लेकर के हमारे जनपद के अध्यक्ष उपाध्यक्ष तक सभी लोग बहुत जवाबदेही के साथ इसको फॉलोअप कर रहे हैं और इसमें कार्रवाई होगी और दूध का दूध और पानी का पानी होगा।
तो आपकी सरकार है तो कार्रवाई तो तत्काल हो जाना चाहिए था इसमें अब तक तो।
प्रक्रिया प्रशासनिक अधिकारियों को जो करना है वो प्रशासनिक अधिकारी उस प्रक्रिया को पूर्ण कर रहे हैं और उसके तहत यदि हम लोगों को कहीं पे कोई भी संशय या कोई पार्ट छूट जा रहा है तो उसको हम लोग अवगत कराने में पीछे भी नहीं रह रहे।
जी सर बता दें कुछ ज्ञापन देने आए थे कौन लोग थे किस तरह से ज्ञापन रहा?
जिला पंचायत के सम्मानित सदस्यगण एवं कुछ अन्य जनप्रतिनिधिगण वो अभी आए थे। उनका ये उनकी ये शिकायत थी कि पहाड़ी कोरबा विकास प्राधिकरण के अंतर्गत जो स्किल डेवलपमेंट में जो ट्रेनिंग हुए हैं वो उसमें अनियमितताएँ हुई है और शिकायत के उनके कुछ और अन्य बिंदु भी थे जिसमें वो जांच करवाना चाह रहे हैं और जांच के बाद कार्रवाई करने की अपेक्षा रखते हैं। इस आशय का उन्होंने एक शिकायती प्रार्थना पत्र दिया है।
काफ़ी लंबा समय बीत गया लेकिन अभी तक जांच नहीं हो पाई क्या लगता है?
नहीं, इसमें पूर्व में भी इस संबंध में जांच हुई है, संभागायुक्त कार्यालय से जांच हुई है और उन्होंने उसमें तीन बिंदुओं में कार्रवाई करने के लिए दिया भी है, जिसके कंप्लायंस के लिए एसी ट्रैवल को दिया गया है और अभी हम लोगों को प्राप्त हुआ है तो हम लोग उसको देखते हैं कि कमिश्नर साहब के यहाँ से क्या आया है, किन बिंदुओं पर यदि छूटा हुआ है तो फिर हम लोग जांच करवा लेंगे या पृथक रूप से ही जिला स्तरीय अधिकारी से इसकी जांच करवाएंगे।
एनजीओ की बार बार नाम आता है कोई एनजीओ है सर।
हाँ, इसमें भी जो बात आई है कि जो एजेंसी थी, एजेंसी ने एनजीओ के माध्यम से काम करवाया और उनके द्वारा अनियमितता की गई है। शिकायती जो पत्र आए हैं उस पत्र का मुख्य बिंदु यही है, तो जांच का भी बिंदु यही रहेगा और जो जांच में जो तथ्य आएंगे उसके बाद उस पर उसके आधार पर कार्रवाई की जाएगी।
सर रेत का अवैध।